दोस्तों मैं आ गया हूँ मास्टर द डेटी के एपिसोड 28 के साथ। तो चलो बिना किसी ज़्यादा बकवास के स्टार्ट करते हैं। तो पिछले एपिसोड में जैसा कि हमने देखा था कि जिस गांव में हमारा हीरो था उस गांव में अब एक खतरनाक आदमी आ चुका होता है जिसके पास बहुत ही ज़्यादा डार्क पावर होती है। लेकिन जो हमारा हीरो है वो उसकी पावर को सेंस कर लेता है एंड उसके बाद वो सभी लड़ने लगते हैं। लेकिन जो वो आदमी वो बहुत ज़्यादा खतरनाक था, तो वो अपने एक ही वार से चैन क्यूआन को दूर फेंक देता है एंड उसके बाद वो हमारे हीरो पर अटैक कर रहा होता है। एंड दोस्तों जो वो आदमी है वो डार्क एनर्जी के फोर्थ लेयर पर होता है। और इस एपिसोड की शुरुआत में हम हमारे हीरो को देखते हैं जो कि जैसे ना तैसे उसके अटैक से बच जाता है और बोलता है कि हे भगवान। एंड उसके बाद हम देखते हैं कि चैन क्यूबान का चाबुक आने लगता है एंड चैन क्यूबान का चाबुक उस आदमी को पकड़ लेता है। सो वो आदमी बोलता है अच्छा तो तुम अभी मुझसे लड़ सकते हो, हाँ। एंड दूसरी तरफ हम चैन क्यूबान को देखते हैं जो कि अपनी बहुत ज्यादा बुरी हालत में होता है एंड वो बोलता है सर इस आदमी का नाम शीयू असुरा है और ये इस वक्त डार्क एनर्जी के फोर्थ लेयर पर है, हमें यहाँ से चले जाना चाहिए। उसकी बात सुनकर हमारा हीरो उस लड़की को याद करने लगता है एंड सोचता है असुरा, रक्षसा, इन दोनों के जो कपड़े हैं वो भी इनके नाम के साथ साथ काफी ज्यादा सिमिलर हैं, शायद से इन दोनों के बीच कोई ना कोई कनेक्शन है। लेकिन तभी जो वो खतरनाक आदमी है वो एक भाले टाइप की जैसी चीज चैन क्यूवान की ओर मार देता है एंड बोलता है तुम बहुत ज्यादा बोलते हो, पहले मुझे तुम्हें ठिकाने लगाना होगा। एंड उसके बाद हम देखते हैं कि जो वो भाले जैसी चीज है वो चैन क्यूवान की तरफ आ रही होती है, बिल्कुल आ ही चुकी होती है, आंख के पास आ चुकी होती है। लेकिन तभी जो हमारा हीरो है वो उसको रोक देता है एंड बोलता है क्या तुम भूल गए हो कि तुम्हारा टारगेट यहाँ पर कौन है? मैं सिर्फ उस गोली को बनाने वाला ही नहीं हूँ, बल्कि मैं ही वो इंसान हूँ जिसने उस हत्यारन राक्षसा को मारा है। सो ये सुनकर जो वो आदमी है वो बहुत ही ज्यादा गुस्से में आ जाता है एंड बोलता है तो तुमने मेरी बहन को मारा है, हाँ। अच्छा तो दोस्तों जो वो औरत हमारे हीरो को मारने के लिए आई थी वो इस आदमी की छोटी बहन थी। लेकिन तभी जो हमारा हीरो है वो चलकर झाड़ियों की तरफ जाने लगता है एंड बोलता अगर तुम मेरा पीछा करना चाहते हो मुझसे बदला लेने के लिए तो वहां पर किसी बेवकूफ की तरह खड़े मत रहो। सो ये सुनकर उस आदमी को और भी ज्यादा गुस्सा आ जाता है एंड वो बोलता है बच्चे मैं तुम्हें टुकड़ों में काटने वाला हूँ, तुम देखना। एंड उसके बाद वो आदमी भी हमारे हीरो के पीछे जाने लगता है एंड चैन क्यूवान ये सब देख रहा होता है। वो बोलता है मुझे बिल्कुल भी अंदाजा नहीं था कि जो मिस्टर शिव असुरा है वो यहाँ पर आ जाएगा, काश अगर मैं ज़्यादा ताकतवर होता। लेकिन उसके बाद वो सोचने लगता है कि आखिर ये सब क्या हो रहा है, आखिर वो दोनों कहाँ पर जा रहे हैं। एंड उसके बाद यहाँ पर सीन बदलता है और हमें सीन दिखाया जाता है जहाँ पर वो दोनों और जंगल की ओर जा रहे होते हैं। वो जो खतरनाक आदमी है वो हमारे हीरो का पीछा कर रहा होता है। हमारा हीरो काफी ज्यादा तेज भाग रहा होता है एंड हमारा हीरो तभी सोच रहा होता है कि मैं इस आदमी को गाँव से जितनी दूर हो सके उतनी दूर लेकर जाना चाहता हूँ। लेकिन मैंने ये नहीं सोचा था कि ये आदमी मेरे पीछे इतनी जल्दी आ जाएगा। यानी कि दोस्तों ये आदमी भी काफी तेज है दौड़ने में। लेकिन दोस्तों उसके बाद वो आदमी बिजली की रफ्तार के साथ हमारे हीरो के पास आ जाता है एंड वो अपनी एक लात से हमारे हीरो पर अटैक करता है, लेकिन हमारा हीरो उसे डॉच कर देता है, मेरा मतलब रोक देता है उस अटैक को। लेकिन उस अटैक से वो खुद काफी दूर खिसक जाता है। लेकिन उसके बाद हमारे हीरो में से पावर निकलने लगती है, सो वो आदमी ये देखकर हैरान हो जाता है। हमारे हीरो की पावर की वजह से वो आदमी काफी ज्यादा दूर फेंक जाता है। दोस्तों शायद से वो फेंका नहीं है, वो बस कहीं छुप चुका है। एंड इसके बाद जो हमारा हीरो है वो बहुत ही ज्यादा चौकन्ना होकर सोच रहा होता है कि मैं अभी अब मेरे कल्टीवेशन बेस के क्यू आई कंडीशन में थर्ड लेयर पर पहुंचने वाला हूँ, लेकिन ये आदमी डार्क एनर्जी के फोर्थ लेयर पर है। ये बहुत ही ज़्यादा खतरनाक एंशिएंट वॉरियर है। लेकिन तभी अचानक वो आदमी हमारे हीरो के सामने आ जाता है एंड बोलता है, हम दोनों ही डार्क एनर्जी के फोर्थ लेयर के एंशिएंट वॉरियर्स हैं, लेकिन तुम्हारा जो लड़ने का एक्सपीरियंस है वो बहुत ज़्यादा बुरा है एंड मुझे तो अब इस बात पर शर्म आ रही है कि मेरी बहन तुम्हारे जैसे किसी आदमी के हाथों मारी गई। सो उसकी बातें सुनकर हमारा हीरो सोचता है मुझे इसके गुस्से का फायदा उठाना चाहिए एंड वो बोलता है तुम दोनों का सिबलिंग्स होना मुझे काफी ज्यादा फायदा करने वाला है। क्या तुम्हें पता है कि तुम्हारी बहन ने मरने से पहले कुछ ऐसा ही कहा था, लेकिन मैं आखिर में उसकी फेस ही नहीं देख पाया क्योंकि उसकी बॉडी ही पूरी जल चुकी थी, सिर्फ हड्डियां बची थी एंड वो भी कुछ देर में जल गई। लेकिन मुझे लगता है मुझे इस बार ऐसा नहीं करना चाहिए, मुझे इस बार कम से कम हड्डियों को तो छोड़ ही देना चाहिए। यानी कि दोस्तों वो ये बोल रहा है कि मैं तुम्हें मार दूंगा देखना। सो ये सुनकर उस आदमी को और भी ज्यादा गुस्सा आ जाता है, वो तुरंत ही हमारे हीरो पर अटैक करने के लिए आ जाता है, लेकिन दोस्तों वो पीछे से आता है एंड ये देखकर हमारा हीरो सोचता है तुम फंस गए। एंड उसके बाद हमारा हीरो उस पर अटैक कर देता है अपने ट्रू एक्सपेक्ट ब्लेज से, जो कि यहाँ एक फायर अटैक है। ये देखकर जो वो आदमी है वो वहां से उछलता है एंड दोस्तों कतई को कुलाटी खा रहा होता है। और दूसरी तरफ हम हमारे हीरो को देखते हैं जो कि उस पर लगातार अटैक किए जा रहा होता है एंड वो सोच रहा होता है कि इसका खुद को संभालने का तरीका बहुत ही ज़्यादा अच्छा है और ये उस राक्षसा से काफ़ी ज़्यादा ताकतवर और काफ़ी ज़्यादा मेच्योर है। एंड दूसरी तरफ हम उस आदमी को देखते हैं जो कि हमारे हीरो से तुरंत ही जल्दी दूर हो जाता है एंड उसके बाद वो एक जगह पर छुप कर बोलता है एंड वो सोच रहा होता है कि एक फ्लेम टेक्निक, अच्छा तो राक्षसा ज़रूर इसी टेक्निक की वजह से मारी गई होगी। मुझे लगता है कि मैंने इस बच्चे को कम आंकने की कोशिश की, मेरा मतलब गलती की। एंड दूसरी तरफ हमारा हीरो उस आदमी की स्पीड देखकर सोच रहा होता है कि ये कितना ज़्यादा फास्ट था, इसने कितनी जल्दी प्रतिक्रिया दी, क्योंकि मेरा जो true aspect blaze fire attack है वो इसे छू तक नहीं पाया, तो अब मैं सिर्फ मेरे आखिरी अटैक पर ही भरोसा कर सकता हूँ। एंड उसके बाद हम देखते हैं कि वो आदमी छुपा हुआ होता है एंड जंगल में से उसकी आवाज़ आ रही होती है कि बच्चे मुझे जल्दी से वो फॉर्मूला दे दो और मुझे तुमसे कोई भी बात नहीं करनी, और मैं ये सोचूंगा कि मेरी बहन की जान उस एलिमेंट होनिंग पिल को पाने का एक सौदा था। सो उसकी बात सुनकर हमारा हीरो बोलता है तो फिर मेरे पास आओ। सो उसके बाद हम देखते हैं कि जो वो खतरनाक आदमी है वो बहुत ही ज़्यादा तेज़ी से हमारे हीरो की तरफ आने लगता है एंड वो बोलता है कि मैंने तुमसे झूठ बोला बेवकूफ़ आदमी, ऐसा हो ही नहीं सकता कि मैं तुम्हें जाने दूंगा मेरी बहन को मारने के बाद। एंड ये देखकर हमारा हीरो सोचता है कि क्या एक फ्रंटल अटैक। एंड दोस्तों हम देखते हैं कि जो उस आदमी का अटैक था ना वो ऐसा करता है कि वो हमारे हीरो की तरफ अपने एक स्टार मार देता है। हमारा हीरो बोलता है कि नहीं रुको एक मिनट। एंड दोस्तों उसके बाद हम देखते हैं कि उन स्टार्स का अटैक हमारे हीरो को बीच में से काट देता है। अब मुझे एग्जैक्टली तो नहीं पता कि क्या हुआ क्योंकि पिक्चर देखो कुछ साफ नहीं है, लेकिन उसके बाद दोस्तों यहाँ पर सीन बदल जाता है और हम देखते हैं कि बारिश होने लगी है, काफ़ी तेज़ बारिश हो रही है। एंड हम चैन क्यूबान को देखते हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा जख्मी होता है, लेकिन फिर भी वो जैसे ना तैसे चलने की कोशिश कर रहा होता है। वो बोलता है शायद यही वो रास्ता है जिस रास्ते पर वो दोनों गए थे।
उसके बाद चैन क्यूवान एक ऐसी जगह पर पहुंच जाता है जहां पर काफ़ी ज़्यादा खून डला हुआ था। एंड उसके बाद हम देखते हैं कि चैन क्यूवान के सामने बहुत ज़्यादा खून डला हुआ होता है एंड एक आदमी अपने हाथ में एक तलवार पकड़े हुए है जिसमें से डार्क एनर्जी निकल रही होती है। सो दोस्तों शायद से हमारा हीरो, लेकिन वेट अ मिनट दोस्तों ये हमारा हीरो ही है जिसमें से डार्क एनर्जी निकल रही होती है। कुछ समझ में तो आया नहीं, लेकिन हमारा हीरो बोलता है तुम्हें डरने की कोई ज़रूरत नहीं है मेरे दोस्त, वो दूसरा बंदा था जो मारा गया। और दोस्तों हम देखते हैं कि हमारे हीरो के हाथ में एक कतई खतरनाक तलवार है जो कि शायद से उसे उसी नदी में से मिली होगी। एंड दोस्तों हम देखते हैं कि हमारे हीरो की बॉडी में से कुछ ज़्यादा ही डार्क पावर निकल रही होती है और ये शायद इस तलवार की वजह से है। सो अगर तुम लोग जानना चाहते हो कि आगे क्या होने वाला है, क्योंकि कहानी होती जा रही और भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग, सो बने रहना इस चैनल पर हमारे साथ। एंड हाँ, अगर ये एपिसोड भी पसंद आया हो तो लाइक करना, चैनल पर नए आए हो सब्सक्राइब करना, और thanks for watching, thanks for subscribing, thank you, thank you so much, sayonara.